प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरियाणा की अपनी आखिरी चुनावी जनसभा में सारे के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। इस बार तो पीएम मोदी ने मंच से खड़े होकर ऐसी घटिया बयानबाजी की कि बयान सोशल मीडिया पर वायरल है और भयंकर फजीयत हो रही है। पीएम मोदी ने इस बार इतना झूठ बोला है, इतना झूठ बोला है कि राहुल गांधी ने भी उनके झूठ को एक्सपोज कर दिया है। तो फिलहाल पीएम मोदी ने ऐसा क्या कह दिया है कि बेइज्जती हो रही है? सबसे पहले खबर में आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस बयान को सुनिए, फिर राहुल गांधी ने कैसे बैकफायर किया है उस पर आते हैं।
अब हमारे मुख्यमंत्री जी सैनी जी को भी गालियां देते हैं। हमारा और कोई गुनाह नहीं है, हमारा गुनाह यही है कि हम ओबीसी अति पिछड़ी मां की कोख से पैदा हुए हैं, इसलिए इसलिए गालियां दे रहे हैं।
तो सुना आपने, पीएम मोदी का एक बार फिर से रोना गाना शुरू हो चुका है। हरियाणा में जब हार दिखाई दे रही है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर से मंच से खड़े होकर विक्टिम कार्ड खेला है। पीएम मोदी का कहना है कि मुझे गाली दी जाती है, नायब सिंह सैनी को गाली दी जाती है और इसलिए गाली दी जाती है क्योंकि हम ओबीसी मां की कोख से पैदा हुए हैं। तो पहली बात तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ओबीसी मां की कोख से पैदा नहीं हुए हैं और दूसरी बात, ये सबसे बड़ा झूठ है।
आप सब लोगों का भयंकर बेवकूफ बनाया जा रहा है। सुनो, आप लोगों का भयंकर बेवकूफ बनाया जा रहा है। नरेंद्र मोदी जी ओबीसी नहीं पैदा हुए थे। नरेंद्र मोदी जी तेली कास्ट के गुजरात में व्यक्ति पैदा हुए थे।
तो सुना आपने, राहुल गांधी पहले ही पीएम मोदी के इस झूठ को सड़क से एक्सपोज कर चुके हैं, लेकिन फिर भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस झूठ को बार-बार बोलते हैं और एक बार फिर से हरियाणा के मंच से खड़े होकर बोला है। आपको बता दें, सिर्फ राहुल गांधी नहीं, अमित शाह ने भी पीएम मोदी के इस झूठ को एक्सपोज किया है, लेकिन फिर भी शर्म है कि आती नहीं। अगर अमित शाह का बयान आपको नहीं आते तो खबर भी दिखा देते हैं। खबर आप देखिए द हिंदू की, देखिए इसमें लिखा है कि मोदी की जाति को उन्नीस सौ चौरानबे में कांग्रेस शासन के दौरान गुजरात में ओबीसी में शामिल किया गया था। तो ये कहना है अमित शाह का। तो सिर्फ राहुल गांधी ने नहीं बल्कि गृह मंत्री अमित शाह ने भी पीएम मोदी के झूठ को एक्सपोज किया है। फिलहाल यहां पर मैं आपको बता दूं कि पीएम मोदी यही नहीं रुके हैं, आगे जो हरियाणा में मंच से खड़े होकर कहा है वो तो अब तक का सबसे बड़ा झूठ है, या फिर यूं कहें ये झूठ नहीं सबसे घटिया बयान है।
कांग्रेस को ये लगता है कि उसका उप, अपना वोट बैंक तो पक्का है, वो सोचती है कि बटेंगे, लड़ेंगे वो लोग जो भारत से प्रेम करते हैं।
तो सुना आपने कि कैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भरे मंच से खड़े होकर सारी की सारी सीमाओं को ही पार कर दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कहना है कि कांग्रेस का वोट बैंक तो पक्का है और कांग्रेस सोचती है कि लड़ेंगे बटेंगे वो लोग जो देश से प्रेम करते हैं। मतलब कि जो बीजेपी को वोट करता है वो देश से प्रेम करता है और जो कांग्रेस को वोट करता है वो देश विरोधी है। आप अच्छे से जानते हैं भारतीय जनता पार्टी के मुताबिक कांग्रेस का वोट बैंक मुस्लिम है। अब पीएम मोदी के मुताबिक कौन देश विरोधी है और कौन देश प्रेमी है, आप तय कर सकते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हार के डर से कितना बौखला रहे हैं, उनके इस बयान से साफ होता हुआ नजर आ रहा है। एक तरफ जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वोटर्स में अंतर बता रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ राहुल गांधी ने मोदी और खुद में अंतर बताया है।
आपने देखी है अंबानी जी की शादी? देखी आपने? मीडिया पे आपने देखा होगा, मीडिया पे हिंदुस्तान में लाखों करोड़ों शादियां होती हैं। आपने मीडिया पे किसी गरीब किसान की शादी देखी है कभी? कभी किसी मजदूर की शादी देखी? अंबानी जी की शादी आपने पांच दस पंद्रह दिन देखी, वहां पे डांस चल रहा है, गाना चल रहा है। मोदी जी को आपने देखा शादी में? देखा ना? देखा ना? राहुल गांधी को देखा शादी में? बात क्लियर हो जानी चाहिए, कौन किसके तरफ खड़ा हुआ है।
तो राहुल गांधी ने धागे खोल कर रख दिए हैं। राहुल गांधी ने कैसे खुद में और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी में अंतर को साफ कर दिया है, आप देख सकते हैं। राहुल गांधी मुद्दों की बात कर रहे हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कांग्रेस की बात कर रहे हैं। हरियाणा में साढ़े नौ साल सरकार चलाई है, लेकिन फिर भी मोदी जी के पास ऐसा कोई मुद्दा नहीं है जिसके नाम पर वोट मांगा जा सके। ऐसे में पब्लिक को कैसे बेवकूफ बनाया जा रहा है, आप पीएम मोदी के बयान से अंदाजा लगा सकते हैं। फिलहाल राहुल गांधी के बयान सोशल मीडिया पर वायरल हैं। देखिए, जैकी यादव हैं, पत्रकार हैं, राहुल गांधी के बयान को शेयर करते हुए लिखते भी हैं कि आज धो दिया राहुल गांधी ने, आज धो दिया गुरु। राहुल गांधी ने हरियाणा में अपनी रैली के दौरान जनता से पूछा, अंबानी की शादी में आपने मोदी जी को देखा? जनता ने जवाब दिया हाँ हाँ। अंबानी की शादी में आपने राहुल गांधी को देखा? जनता ने जवाब दिया ना ना। भाई मजे आ गए हैं राहुल गांधी की स्पीच में। तो पत्रकारों को भी मजे आ रहे हैं, राजनीतिक विश्लेषकों को भी मजे आ रहे हैं और देखा जाए तो राहुल गांधी को भी इस भाषण को देने में मजे आ रहे हैं। राहुल गांधी की रैलियों में, रोड शो में, राहुल गांधी की जो विजय संकल्प यात्रा निकली है उसमें भारी जन सैलाब उमड़ रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली में कुर्सियां खाली पड़ी हुई हैं।
ऐसे में ये लोग बौखला रहे हैं और इतना बौखला रहे हैं कि हरियाणा में चुनाव प्रचार खत्म होने से पहले ही बोरिया बिस्तरा बांधकर भाग खड़े हुए हैं। आपको बता दें कि पीएम मोदी ने 48 घंटे पहले ही आखिरी चुनावी जनसभा कर दी है। जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हर एक विधानसभा क्षेत्र के लिए 22-22 रैलियां करते हैं, 15-15 रोड शो करते हैं, वो पीएम मोदी अपनी आखिरी जनसभा भी कर चुके हैं, वो भी हरियाणा में सिर्फ चार रैलियां की हैं। देखिए खबर भी मौजूद है, जागरण की खबर में लिखा भी हुआ है कि प्रधानमंत्री मोदी आज पलवल में विशाल जनसभा को करेंगे संबोधित। विधानसभा चुनाव की ये चौथी और आखिरी रैली है। तो सिर्फ चार रैलियां की हैं और और पहली रैली तो तब की है हरियाणा में जब नॉमिनेशन फाइल हो चुका है। तो हरियाणा में कैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सरेंडर कर दिया है, आप देख सकते हैं। और सिर्फ यहां पर पीएम मोदी की बात नहीं है, चाणक्य कहे जाने वाले गृह मंत्री अमित शाह भी भाग खड़े हुए हैं। आपको बता दें कि चुनाव हरियाणा में चल रहा है, जम्मू कश्मीर में चल रहा है। हरियाणा में दो दिन बाद वोटिंग होने वाली है, कल शाम छह बजे चुनाव प्रचार खत्म होने वाला है। लेकिन अमित शाह हरियाणा में ना होकर महाराष्ट्र पहुंचे हुए हैं। महाराष्ट्र में पहुंचकर मीटिंग ले रहे हैं और मीटिंग लेकर तय किया जा रहा है कि महाराष्ट्र में टिकट बंटवारों को लेकर क्या कुछ होगा। तो आप देख सकते हैं कि मोदी शाह कैसे दोनों के दोनों हरियाणा को छोड़कर अपने अपने काम पर लग, लग गए हैं। लेकिन राहुल गांधी अभी भी हरियाणा में ही एक्टिव हैं। रुझान बता रहे हैं कि हरियाणा में परिवर्तन होने वाला है और इस बार तो इतना जबरदस्त परिवर्तन होने वाला है कि भारतीय जनता पार्टी का सूपड़ा साफ होगा। और जाहिर सी बात है, अगर हरियाणा में सूपड़ा साफ होगा तो महाराष्ट्र में क्या होगा आप समझ सकते हैं। तो पीएम मोदी की इस बौखलाहट पर, राहुल गांधी के इन बयानों पर आपको क्या लगता है, हरियाणा में क्या इस बार कमाल होने वाला है? इस सवाल के जवाब में आपकी जो भी राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।